नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। बहुत अच्छी खबर आप लोगों की, जो लोग तैयारी करना चाहते हैं, जो तैयारी कर रहे हैं और सरकारी नौकरी के लिए पूरी तरीके से लगे हुए हैं। जारी हो चुका है पीईटी, बोले तो क्या आपको किसी भी सरकारी विभाग में अगर अब नौकरी चाहिए तो पीईटी तो देना पड़ेगा। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा विज्ञापन जारी हो चुका है, पूरे टाइमलाइन आपके सामने आ चुका है, मुख्य बातों को लेकर आपके सामने मौजूद हूँ ये वीडियो। लास्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि बहुत से लोग जो पहली बार पीटी दे रहे होंगे और ऐसे लोग जो पीटी पहले दे भी चुके होंगे तो उनके मन में यूपी ट्रिपल एस सी को लेकर खासकर बहुत ज़्यादा अंदर सोच रहती है, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी एक ऐसी संस्था है क्योंकि ना तो वो यूपीएससी है ना तो वो यूपी पीसीएस है, लेकिन यूपी ट्रिपल एस सी के अंतर्गत कुछ ऐसी पोस्ट भी आती हैं जो यूपी पीसीएस के बिल्कुल टक्कर की होती हैं। तो फटाफट देख लेते हैं पूरी खबर क्या है, तो लास्ट तक वीडियो जरूर देखिएगा और आपको कंटेंट पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सबसे पहले देख लेते हैं तो पीटी आपके सामने दिया हुआ है 2022 <clears throat> ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने की प्रारंभ होने की तिथि 28/6/2022 मतलब जून। ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि 27/7 मतलब पूरा एक महीना आपको दिया जा रहा है जुलाई का। शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि 3/8/2022। ये है आपका मेन। 28 से चालू हो चुका है फॉर्म, 27 तक फॉर्म भरे जाएंगे और अंतिम तिथि आवेदन शुल्क जमा करने की भी, और कोई भी अगर त्रुटि है या संशोधन है तो वो 3/8 मतलब 3 अगस्त तक आप उसमें एडिट कर सकते हैं। अब एक विशेष कथन दिया गया, इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। <clears throat> उपयुक्त विज्ञापन के सापेक्ष आवेदन व शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 27/7/2022 है। इस तिथि के बाद कोई आवेदन शुल्क स्वीकार नहीं किया जाएगा। अभ्यर्थी अपने आवेदन पत्र का प्रिंट आउट तब तक नहीं निकाल सकेगा जब तक कि वह उसके द्वारा जमा शुल्क का समायोजन बैंक द्वारा नहीं करा लिया जाता। अतः अभ्यर्थी द्वारा बैंक से शुल्क का समायोजन 27/7/22 तक अथवा उसके पश्चात विलंबित 7 दिवस के अंदर अर्थात 3/8/22 तक अनिवार्य रूप से करा लिया जाए। इस अवधि में अभ्यर्थी अपने आवेदन पत्र में अनुमन विवरण को संशोधित भी कर सकता है। तो साफ साफ दे दिया गया है ताकि बाद में कहीं पर भी बच्चे इसे चैलेंज ना कर सकें। तो आप देख सकते हैं आपको बहुत बढ़िया एक अवसर मिलने वाला है। ऑनलाइन आवेदन आपके होंगे। कौन सी साइट है तो दी हुई है U P triple S C dot G O V dot in. यहाँ सर आ, यहाँ पर जाके आप अपना ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अर्हता परीक्षा की अनिवार्यता क्या है तो आप सभी को पता है यूपी ट्रिपल एस सी में मैक्सिमम क्या बल्कि 90% जितनी भी जॉब है उसमें आप लोगों को ग्रेजुएट होना ज़रूरी होता है। जो केवल क्लरिकल जॉब्स होती हैं वहीं पर आपका 10+2 चलता है, वरना सब में ग्रेजुएशन कंपलसरी है। बाकी आप पूरा डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। यहाँ पर मुख्य बिंदुओं पर चर्चा फटाफट हम लोग कर लेते हैं। कैसे आपका चयन होना है, कैसी परीक्षाएं होनी है, वो आपके सामने दी गई हैं, आप इसको देख सकते हैं।
जैसे यहाँ दिया गया है, उल्लेखनीय है कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 का परिणाम दिनांक अट्ठाईस दस दो हज़ार इक्कीस को घोषित किया गया था, जो कि एक वर्ष की अवधि अर्थात दिनांक सत्ताईस दस बाईस तक ही प्रभावी है। अतः आयोग द्वारा विभिन्न पदों के सापे-, सापेक्ष चयन हेतु मुख्य परीक्षाओं के आयोजन हेतु जो विज्ञापन सत्ताईस दस बाईस तक निर्गत किए जाएंगे, उन परीक्षाओं में प्रतिभाग हेतु अभ्यर्थी को शॉर्टलिस्ट प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 के स्कोर के आधार पर ही किया जाएगा। बहुत अच्छी बात दे दी गई है ताकि आप लोगों को कहीं कन्फ्यूजन ना रहे। एक साल की केवल वैलिडिटी है, तो सत्ताईस तक 2022 तक अगर कोई भी मेंस का एग्जाम होता है तो उसमें आपको ऑलरेडी ऑटोमेटिकली शॉर्ट लिस्ट कर लिया जाएगा। बट उसके बाद अगर ऐसा कुछ होता है तो भाई साहब रात गई और बात गई। अगली जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो भी देख लेते हैं। तो आयोग की जो परिधि में आने वाले पद, ये बहुत बढ़िया है, बहुत ज़रूरी है आप लोग के लिए जानना कि कौन-कौन से ऐसे पद हैं जो कि यूपी ट्रिपल एस सी के अंतर्गत आने वाले हैं। जैसे आप देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अधिनियम 2014 की धारा में उल्लेखित है कि इस अधिनियम के उपबंध में समूह ख से से निम्न समूह ग के ऐसे समस्त सीधी भर्ती वाले पदों को संबंध में जिसके अंतर्गत सचिवालय के पद भी हैं और राज्य सरकार द्वारा स्थापित या नियंत्रित किसी बोर्ड या निगम के किसी अन्य विधिक निकाय में समूह ग के पदों पर भी लागू होंगे। मतलब समूह ख और समूह ग, चाहे वो आपके आपके सचिवालय में हो, चाहे वो किसी निगम में हो या किसी बोर्ड में हो, यहाँ से सीधी सीधी भर्ती करी जाएगी। परंतु राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा किसी पद को आयोग के कार्य क्षेत्र से हटा या उसमें जोड़ सकती है। मतलब सरकार की अपनी मर्जी है, अगर आपको चाहें तो किसी में भी वो अटैच कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश शासन कार्मिक अनुभाग तीन के शासनादेश संख्या इतना इतना दिसंबर इतना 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 सब पूरी संख्या दी गई है। प्रख्यात उत्तर प्रदेश अधीन सेवा चयन आयोग अधिनियम इतना के द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए वेतन बैंड, मतलब आपकी सैलरी क्या होने वाली है ये भी देख लीजिए। तो वेतन बैंड जो आपको दिया गया है वो बावन सौ से दो हज़ार बीस दो सौ ग्रेड पे, मतलब उन्नीस सौ ग्रेड पे ये क्लर्क ग्रेड पे होता है, और इससे अधिक किंतु वेतन बैंड दो रुपये तिरानवे सौ से चौंतीस आठ सौ ग्रेड पे, मतलब छियालीस सौ तक के सीधी भर्ती के समस्त पद अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की परिधि में विनिर्दिष्ट किया गया है। मतलब 1900 से लेकर 4600 तक के जो ग्रेड पे हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं। छियालीस सौ के ऊपर समूह का के कुछ पद लगने शुरू हो जाते हैं अड़तालीस सौ एवं चौवन सौ से, तो छियालीस सौ तक के सभी पद इसके अंदर आएंगे। मिनिमम 1900 ग्रेड पे जो क्लर्क का होता है, और अगर हम बात करें शिक्षा विभाग की तो छियालीस सौ का मतलब टीजीटी का जो पद होता है वो छियालीस सौ पर भर्ती होता है। तो इस तरीके के जितने पद इसमें आएंगे और विभिन्न विभागों में प्राप्त होने वाले अधिसूचना जो मिली है, मतलब कितनी कितनी जहाँ पे जगह खाली है, के सापेक्ष प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022।
के स्कोर की वैधता अवधि में आयोग की ओर से प्रकाशित होने वाले मुख्य परीक्षा के विज्ञापनों से आच्छादित पदों पर चयन हेतु इस परीक्षा का परिणाम इसको प्राप्त रहेगा। बस सीधी सी बहुत साफ बोल दिया है कि इसके टाइम पीरियड मतलब एक साल के अंतर्गत जितनी परीक्षा कराई जाएंगी और अगर आप उसमें शॉर्ट लिस्टेड होंगे तो आपको ऑटोमेटिकली वहीं से बुला लिया जाएगा। पूरी प्रक्रिया क्या है वो आप अपना पूरा जाके आप डाउनलोड करिएगा और आपको वहाँ पे पूरा देखने के लिए मिलेगा। शुल्क देख लेते हैं तो अनारक्षित मतलब सामान्य वर्ग जनरल कैटेगरी के लिए जो शुल्क है वो एक सौ साठ रुपये है। ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क पच्चीस रुपये है, मतलब एक तरीके से आपको एक सौ पचासी रुपये देने हैं। अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी हैं तो आपको भी एक सौ पचासी रुपये देने हैं। अनुसूचित जाति से हैं तो पंचानवे रुपये, अनुसूचित जनजाति से हैं तो भी पंचानवे रुपये, और अगर आप विकलांग हैं तो आपको पच्चीस रुपये का शुल्क देना है और आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी से आश्रित भूतपूर्व सैनिकों एवं महिला अभ्यर्थी द्वारा क्रमांक एक से चार तक उल्लिखित उनकी मूल श्रेणी के अनुसार शुल्क देय होगा। मतलब जो महिलाएं हैं या फिर स्वतंत्रता सेनानी हैं उनके लिए फ्री नहीं है, वो जिस कैटेगरी में आते हैं उनको उसी कैटेगरी का फॉर्म भरना है। नौकरी के समय आपको अपनी विकलांग तो अपना स्वतंत्रता संग्राम सेनानी या फिर भूतपूर्व सैनिक का जो आपका आ, कोटा है वो आपको वहाँ पे मिलेगा, लेकिन फॉर्म भरते वक्त आपको पूरा पेमेंट करना होगा। अब बहुत सबसे महत्वपूर्ण आ जाता है भैया कोर्स क्या है, तो देखिए कोर्स सीधी सीधी बात है, पुराना वाला कोर्स है, वहीं आपकी हिस्ट्री आएगी जिसमें आप देख सकते हैं सिंधु घाटी से लेकर वैदिक, सिंधु घाटी का आप समझ गए मतलब क्या हुआ कि आपकी पुरानी वाली हिस्ट्री जिसको हम कहते हैं वो भी आएगी, मेडिवल भी आने वाली है और ब्रिटिश आ गए तो आपकी मॉडर्न हिस्ट्री भी, मतलब तीनों हिस्ट्री अच्छे से पूछी जाने वाली है। इंडियन नेशनल मूवमेंट्स ये वैसे हिस्ट्री का ही पार्ट है क्योंकि ये मूवमेंट मतलब हो गया हमारी मॉडर्न हिस्ट्री हो जाती है, तो सारे मूवमेंट मतलब जहाँ जहाँ हमारे आंदोलन हुए थे। भूगोल की बात करें तो देखिए भारत एवं विश्व का भौतिक भूगोल, मतलब आप तो केवल शिक्षक भर्ती में भारत के भूगोल पे ही नज़र डालते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको विश्व पर भी नज़र डालनी है, चाहे वो राजनीतिक भूगोल हो, जलवायु हो, टाइम जोन हो या फिर जनसांख्यिकी परिवर्तन तथा प्रवाह, सब आपको देखना पड़ेगा। हमारी भारतीय अर्थव्यवस्था, इंडियन इकोनॉमी, तो अर्थव्यवस्था कब से कब तक, तो 1947 मतलब जब से देश आज़ाद हुआ है से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक, मतलब जितनी योजनाएं हैं, पंचवर्षीय योजनाएं चलती हैं, मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या होता है, हरित क्रांति है, दुग्ध विकास, ऑपरेशन फ्लड, जो इस तरह की जो चीज़ें थी ये ज़रूर आएंगी, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और आपके आर्थिक सुधार या फिर जीएसटी जो कि नई चीज़ चालू हुई है। भारतीय संविधान एवं लोक प्रशासन ये बहुत महत्वपूर्ण होता है, जिसमें सभी चीज़ें, चाहे आपका भारतीय संविधान की मुख्य विशेषताएं हों, नीति निर्देशक तत्व हों, आपके मौलिक अधिकार हों, आपकी संसदीय प्रणाली हो, संसदीय प्रणाली में संघ, केंद्र शासित प्रदेश हो, सब कुछ न्यायपालिका, मतलब सभी चीज़ों को उन्होंने लिख लिया, चाहे जिला प्रशासन हो चाहे स्थानीय निकाय एवं पंचायत, मतलब ऊपर से लेकर नीचे तक सब आपको पता होना चाहिए। सामान्य साइंस मतलब जनरल साइंस, जिसमें आपकी भौतिक, रसायन और जीव विज्ञान मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों पूछी जा रही हैं। और एलिमेंट्री मैथ्स भी आएगी, जिसमें पूर्ण संख्याएं मतलब नंबर सिस्टम, प्रतिशत परसेंटेज, आधार एवं अंकगणित समीकरण, वर्गमूल मतलब स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट, घातांक घात मतलब एक्सपोनेंट एंड पावर, औसत मतलब एवरेज, मतलब अच्छा खासा पेपर आप देख सकते हैं। हिंदी की बात करेंगे तो वहीं कॉमन हिंदी, संधि, विलोम, पर्यायवाची, वाक्यांश के लिए शब्द, लिंग और आपके संस्कृत भिन्नार्थक शब्द, मुहावरे, समान अशुद्धियाँ, लेखक और रचनाएं भी पूछी जाएंगी। समान अंग्रेजी तो अंग्रेजी एक व्याकरण और अपठित गद्यांश भी पूछा जाएगा। रीजनिंग की बात करें तो वृत्त एवं लघु, क्रम एवं रैंकिंग, संबंध, समूह से भिन्न अलग करना, कैलेंडर, घड़ी, कारण और प्रभाव, कोडिंग डिकोडिंग और निगमनात्मक तर्क या फिर कथन विश्लेषण एवं निर्णय। आप देख सकते हैं पेपर का लेवल बहुत अच्छा है, एसएससी लेवल ही पूछा जाता है यूपी ट्रिपल एस सी में। करंट अफेयर्स 10 नंबर के हैं, बहुत महत्वपूर्ण है। जनरल अवेयरनेस की बात करें तो देखिए जनरल अवेयरनेस का मतलब जीएस है, सभी चीज़ें आ जाती हैं जो आपका चल रहा है, ये करंट अफेयर जैसा ही होता है। इसमें भारत के पड़ोसी देश क्या हैं, राजधानियाँ क्या हैं, मुद्राएँ क्या हैं, कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, भारतीय संसद, राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा, विधान परिषद, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस क्या होते हैं, विश्व संगठन कौन कौन से हैं, उनके मुख्यालय कहाँ पे हैं, पर्यटन स्थल कौन कौन से हैं, यूनेस्को ने किस किस को क्या बना दिया है, सब भारत का कला संस्कृति, विश्व का हमारा जो भारत खेल हैं और भारतीय अनुसंधान, प्रसिद्ध पुस्तक और लेखक और पुरस्कार एवं विजेता। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा हम लोगों ने notification को महत्वपूर्ण हिस्सों में बांटकर सभी चीज़ों को देख लिया है। आई होप बात आपको क्लियर हो गई होगी, बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो फटाफट इसको अपनी कॉपी में, पेन में नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जाके डाउनलोड कर लीजिए। और पीटी की तैयारी करने वाले फिर से लग जाइए, क्योंकि पिछला पीटी समाप्त हो गया, उसकी वैलिडिटी भी ख़त्म हो गई। अब बात सिर्फ बची है आपके नए वाले की, तो नए की तैयारी चालू कर दीजिए। जब तक शिक्षक भर्ती नहीं है, खाली नहीं बैठना है, पढ़ते रहिए। लास्ट टाइम जिन्होंने पीटी नहीं दिया था, इस बार ज़रूर पीटी दीजिएगा, क्योंकि नुकसान आपका बहुत बड़ा हो जाएगा। लास्ट तक वीडियो देखिए, उसके बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।